नमस्कार दोस्तों, आपका हार्दिक स्वागत है आपके अपने YouTube channel exam target academy पर। तो दोस्तों, आज डेली की बात, आज भी हम current affairs की वीडियो लेकर आए हैं। क्वेश्चन नंबर वन, अमेरिकी सीनेट ने राष्ट्रीय औषधि नियंत्रण नीति के निदेशक की जिम्मेदारी किसे सौंपी है? Option A Rahul Gupta, option B Anil Kumar, option C Mohan Seth, option D Rahul Sachdev. तो इसका सही जवाब है ऑप्शन ए राहुल गुप्ता। भारतीय अमेरिकी राहुल गुप्ता को अमेरिकी सीनेट ने राष्ट्रीय औषधि नियंत्रण नीति के निदेशक की जिम्मेदारी सौंपी है। Rahul Gupta White House Office of National Drug Control Policy O N D C P का नेतृत्व करने वाले पहले डॉक्टर बन गए हैं। Rahul Georgetown University School of Medicine में मेडिसिन विभाग में क्लिनिकल प्रोफेसर रह चुके हैं। साथ ही वेस्ट वर्जीनिया यूनिवर्सिटी में स्कूल ऑफ पब्लिक हेल्थ में स्वास्थ्य नीति प्रबंधन और नेतृत्व विभाग में सहायक प्रोफेसर रह चुके हैं। उन्होंने Harvard T H Chan School of Public Health में विजिटिंग फैकल्टी के तौर पर भी काम किया है। क्वेश्चन नंबर दो, टी ट्वेंटी इंटरनेशनल क्रिकेट में सबसे तेज तिरपन मैच में हंड्रेड विकेट लेने वाले दुनिया के पहले खिलाड़ी निम्न में से कौन बन गए हैं? Option A Trent Boult, option B Rashid Khan, option C Kuldeep Yadav, option D Hasan Ali. तो इसका सही जवाब है ऑप्शन बी राशिद खान। राशिद खान अब टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में सबसे तेज हंड्रेड विकेट लेने वाले गेंदबाज बन गए हैं। राशिद ने तिरपनवें इंटरनेशनल में विकेट्स का शतक पूरा किया है। खास बात यह है कि राशिद के नाम वनडे इंटरनेशनल में भी सबसे तेज हंड्रेड विकेट लेने का रिकॉर्ड है। साल 2018 में अपने चवालीसवें वनडे इंटरनेशनल में राशिद ने अपने 100 विकेट पूरे कर लिए थे। इससे पहले टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में सबसे तेज हंड्रेड विकेट लेने का रिकॉर्ड श्रीलंका के पूर्व तेज गेंदबाज लासित मलिंगा के नाम था। मलिंगा ने टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में 100 विकेट का आंकड़ा छूने के लिए छिहत्तर मैच लिए थे। क्वेश्चन नंबर तीन, हाल ही में ऑस्ट्रेलिया के किस पूर्व ऑलराउंडर खिलाड़ी का निधन हो गया है? Kane Richardson, option B Marcus Stoinis, option C Alan Davidson, option D Glenn Maxwell. तो इसका सही जवाब है option C Alan Davidson. Australia के पूर्व तेज पूर्व दिग्गज क्रिकेटर एलन डेविडसन का निधन हो गया है। उनके अचानक निधन से क्रिकेट जगत में शोक की लहर दौड़ गई है। उन्होंने 10 साल तक क्रिकेट ऑस्ट्रेलियाई का प्रतिनिधित्व किया था। इस दौरान उन्होंने चवालीस मैच चवालीस टेस्ट मैच कंगारू टीम के लिए खेले। एलन डेविडसन ने ऑस्ट्रेलिया के लिए चवालीस टेस्ट मैच खेले, जिनमें उन्होंने तेरह सौ अट्ठाईस रन बनाए। उन्होंने इस दौरान पांच अर्धशतक लगाए।
टेस्ट क्रिकेट में उनका सर्वश्रेष्ठ स्कोर 80 रन रहा है। क्वेश्चन नंबर चार, निम्न में से किस देश ने पाँच से ग्यारह साल के बच्चों के लिए फाइजर टीके को मंजूरी प्रदान कर दी है? Option A Bharat, option B America, option C Nepal, option D Bangladesh. तो इसका सही जवाब है ऑप्शन बी अमेरिका ने। बच्चों को कोरोना से बचाने के लिए अमेरिका को टीकाकरण के क्षेत्र में बड़ी सफलता मिली है। दरअसल अब यहाँ के पाँच से ग्यारह साल के बच्चों को कोरोना वैक्सीन फाइजर की खुराक दी जाएगी और इसके लिए अमेरिकी खाद्य औषधि प्रशासन एफडीए ने 29 अक्टूबर 2021 को मंजूरी भी दे दी है। इसके साथ ही अमेरिका में बच्चों को लगने वाली पहली वैक्सीन फाइजर ही बन गई है। क्वेश्चन नंबर पाँच, एनसीआरबी की एक रिपोर्ट के अनुसार देश में हर रोज कितने बच्चे खुदकुशी कर रहे हैं? ऑप्शन ए इकतीस बच्चे, ऑप्शन बी पचास बच्चे, ऑप्शन सी पचपन बच्चे, ऑप्शन डी सत्तर बच्चे। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन ए यानी इकतीस बच्चे। भारत में प्रतिदिन इकतीस बच्चे आत्महत्या कर रहे हैं। आंकड़ों के अनुसार साल 2020 में 18 वर्ष से छोटे ग्यारह बच्चों ने अपना जीवन खत्म कर लिया। यह संख्या 2019 के मुकाबले 18 प्रतिशत अधिक है। एनसीआरबी की रिपोर्ट के मुताबिक बच्चों की आत्महत्या की संख्या दो साल पहले भी 21 प्रतिशत अधिक थी, अधिक है। 2019 में 9613, 2018 में 9413 बच्चों ने आत्महत्या की है। क्वेश्चन नंबर छः, निम्न में से किस किस राज्य ने ऊर्जा दक्षता सूचकांक 2020 में प्रथम स्थान प्राप्त किया है? Option A Rajasthan, option B Karnataka, option C Tamil Nadu, option D Assam. तो इसका सही जवाब है ऑप्शन बी यानी कर्नाटक। केंद्रीय विद्युत मंत्रालय और ऊर्जा दक्षता ब्यूरो द्वारा जारी राज्य ऊर्जा दक्षता सूचकांक 2020 में Rajasthan दूसरे स्थान पर है। सूची में कर्नाटक पहले स्थान पर है। Rajasthan अक्षय ऊर्जा निगम के अच्छे अध्यक्ष प्रबंधन निदेशक डॉक्टर सुबोध अग्रवाल ने एक बयान में बताया कि राज्य ऊर्जा दक्षता सूचकांक 2020 के लिए भारत सरकार द्वारा देश के समस्त राज्यों को राज्य श्रेणियों में बांटा गया था। राज्य ने इकसठ अंक दर्ज किए हैं। आपको बता दें कि इस सूची में हरियाणा तीसरे नंबर पर है। क्वेश्चन नंबर सात, हाल ही में अयोध्या में एक साथ दीप जलाने का record Guinness book of record यानी वर्ल्ड रिकॉर्ड में दर्ज किया गया है। तो दस लाख दस लाख इकतालीस हज़ार पाँच सौ इक्यावन या नौ लाख इकतालीस हज़ार पाँच सौ इक्यावन या पंद्रह लाख अड़तालीस हज़ार पाँच सौ इक्यावन या सोलह लाख बारह हज़ार पाँच सौ इक्यावन। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन बी, नौ लाख इकतालीस हज़ार पाँच सौ इक्यावन। दीपोत्सव के मौके पर तीन नवंबर 2021 को अयोध्या में एक साथ नौ हज़ार चार नौ हज़ार इकतालीस हज़ार नौ लाख इकतालीस हज़ार पाँच सौ इक्यावन दीप जलाने का record Guinness book of world record में दर्ज किया गया है। उत्तर प्रदेश में मुख्यमंत्री आदित्यनाथ योगी की सरकार बनने के साथ ही 2017 में अयोध्या राम की पैड़ी पर दीपोत्सव कार्यक्रम की शुरुआत हुई। सबसे पहले लगभग एक लाख अस्सी हज़ार दीपक जलाए गए थे। इसी तरह 2018 में तीन लाख ग्यारह सौ बावन, फिर 2019 में पाँच लाख पचास हज़ार, 2020 में पाँच लाख इक्यावन हज़ार और अब 2021 में योगी सरकार के इस कार्यकाल का अंतिम साल है और इस बार नौ लाख इकतालीस हज़ार पाँच सौ इक्यावन दीप जलाए गए थे। क्वेश्चन नंबर आठ और इस वीडियो का अंतिम क्वेश्चन। दोस्तों, अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें और अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें। ऐसी ही वीडियो हम आपको आगामी लाते रहेंगे और साथ में बेल आइकन भी प्रेस करें जिससे हमारी आने वाली वीडियो आपको तुरंत मिल सके। तो स्विट्जरलैंड में भारत का राजदूत निम्न में से किसे नियुक्त किया गया है? Option A Partha Satyapi Satpathy, option B Rahul Sachdeva, option D option C Sanjay Bhattacharya, option D Anil Tyagi. तो इसका सही जवाब है ऑप्शन सी संजय भट्टाचार्य को नियुक्त किया गया है। संजय भट्टाचार्य को 3 नवंबर 2021 को स्विट्जरलैंड में भारत का राजदूत नियुक्त किया गया था। विदेश मंत्रालय ने यह जानकारी दी है कि भट्टाचार्य अभी सब मंत्रालय में सचिव के पद पर कार्यरत हैं। संजय भट्टाचार्य उन्नीस सौ सत्तासी बैच के भारतीय विदेश सेवा के अधिकारी हैं। मंत्रालय के अनुसार भट्टाचार्य जल्द ही पदभार ग्रहण कर लेंगे। तो दोस्तों गुड बाय, मिलते हैं फिर हम अगली वीडियो में। तब तक के लिए सब्बा खैर, नमस्कार।